तो मोललिटी की डेफिनेशन क्या होती है बताओ बच्चों, मोललिटी की डेफिनेशन क्या होती है? तो गौर से सुनिएगा, गौर से सुनिएगा। आप क्या करो, एक किलोग्राम, एक किलोग्राम सॉल्वेंट ले लो। तो एक किलोग्राम सॉल्वेंट में जितने मोल सॉल्यूट होते हैं उसी को सॉल्यूशन की मोललिटी कहते हैं। Total mole of solute dissolve in one kilogram of solvent. Definition क्या होती है बच्चों? डिफिनीशन क्या होती है? Total, total mole of solute dissolve in one kilogram. One kilogram का मतलब thousand gram of solvent. Total mole of solute dissolve in thousand kilo है, थाउजेंड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट। मतलब एक किलोग्राम सॉल्वेंट में जितने सॉल्यूट के मोल होते हैं उसको मोललिटी बोलते हैं। जैसे किसी ने कहा कि एक किलो पानी में दो मोल ग्लूकोज पड़ा है, एक किलो पानी में दो मोल ग्लूकोज पड़ा है, तो जरा बच्चों सॉल्यूशन की मोललिटी बताओ सब लोग कमेंट बॉक्स में जल्दी से। सॉल्यूशन की मोललिटी बताओ सब लोग कमेंट बॉक्स में। एक किलो पानी में दो मोल ग्लूकोज पड़ा है तो सॉल्यूशन की मोललिटी बताओ। मोललिटी क्या होगी? दो होगी। क्यों? एक किलोग्राम पानी में या एक किलोग्राम सॉल्वेंट में जितने मोल ऑफ सॉल्यूट पड़े होते हैं उसी को मोललिटी कहते हैं। तो आंसर कितना आएगा? टू। आंसर कितना आएगा? टू। ये बात समझ पा रहे हो सब लोग? सभी बच्चे डेफिनेशन समझ पा रहे हैं? एक किलोग्राम सॉल्वेंट में जितने मोल सॉल्यूट के पड़े होते हैं उसी को उसकी मोललिटी कहते हैं। क्लियर है? क्लियर है? तो बच्चों ने कहा हां सर क्लियर है। तो मैंने कहा जरा एक क्वेश्चन बताओ फिर। मैंने कहा एक क्वेश्चन बताओ, दो किलोग्राम वाटर में, दो किलोग्राम वाटर में दस मोल ग्लूकोज डिसॉल्व है, डिसॉल्व है, तो अब बताओ molality of solution कितना होगा? molality of solution कितना होगा बताओ भाई, इलू टीलू चुन्नू मुन्नू बताओ सारे बच्चे, molality of solution कितना होगा?
दो किलोग्राम सॉल्वेंट में दस मोल ग्लूकोज डिसॉल्व है, मोललिटी ऑफ सॉल्वेंट कितना होगा? जल्दी जल्दी कमेंट करें। हाँ जावेद, मार खाओगे बेटा तुम। यस वेरी गुड। नेहा बहुत सही, हरीश बहुत सही, अर्पिता बहुत सही, बहुत सही, प्रभा बहुत सही, गुप्ता जी बहुत सही, फ्यूचर डॉक्टर बहुत सही, राहुल बहुत सही, बहुत सही बच्चों। अरे भाई डिफिनीशन क्या है? एक किलोग्राम सॉल्वेंट में, एक किलोग्राम सॉल्वेंट में जितने सल्यूट के मोल होंगे उसको molality of solution बोलेंगे। तो दो किलोग्राम में कि, कितने हैं? दस, तो एक किलोग्राम में कितने होंगे? पांच, तो मोललिटी कितनी होगी? पांच होगी। यस बहुत सही उज्जवल, बहुत सही बेटा, बहुत सही। तो अब देखो इसका फार्मूला, तो देखो मोललिटी का फार्मूला क्या होता है, मैं अगले पेज में लिखता हूं। मोललिटी का फार्मूला होता है total mole of solute divided by divided by mass of solvent in KG. ये देखो इन केजी। अब यदि मान लो कोई बच्चा चाहता है कि इसी चीज को ग्राम में लिख दिया जाए, तो देखो इस फार्मूले को यदि ग्राम में लिखना चाहते हो तो ये आ जाएगा total mole of solute divided by mass of solvent in gram. तो जब सॉल्वेंट का मास ग्राम में लिखोगे तो बेटा ऊपर टेन की पावर थ्री आएगा। जब सॉल्वेंट का मास ग्राम में लिखोगे तो ऊपर बच्चों कितना आएगा? टेन की power three. Total mole of solute divided by mass of solvent in gram into ten की पावर थ्री, और केजी में लिखोगे तो ये आएगा। अच्छा, किसी बच्चे ने कहा कि सर, किसी बच्चे ने कहा कि सर क्या इस फार्मूले को थोड़ा चेंज किया जा सकता है? तो मैंने कहा हां। बच्चों ने कहा कैसे? मैंने कहा ऐसे, देखो total mole of solute divided by, अब मास ऑफ सॉल्वेंट को क्या लिख सकते हो? मास ऑफ सॉल्यूशन। यदि सॉल्यूशन के मास में सॉल्यूट का मास माइनस कर दो तो क्या बन जाता है? Mass of solvent. तो मास ऑफ सॉल्वेंट की जगह क्या लिख सकते हो? Mass of solution minus mass of solute into ten की पावर थ्री। मास ऑफ सॉल्वेंट की जगह क्या लिख सकते हो? Mass of solution minus mass of solute. भाई जब सॉल्वेंट को, गौर सुनो, सॉल्यूशन से सॉल्यूट माइनस कर दोगे तो क्या बचेगा? सॉल्वेंट।
है। ये फार्मूला कहां यूज होगा? ये बच्चों फार्मूला कहां यूज होगा? जब आपको गिवन हो क्या? मास परसेंटेज। जब मास परसेंटेज गिवन होता है तब ये फार्मूला यूज होता है। मास परसेंटेज का मतलब W by W, W by W, तब ये फार्मूला यूज होता है। तो एक बच्चा जो है जिद करने लगा, उसने कहा सर क्या इस फार्मूले को ऐसे भी लिख सकते हैं? देखिए total mole of solute, total mole of solute, देखना भाई डरना नहीं। अब मास ऑफ सॉल्वेंट है तो मैंने आपको बताया था कि जो डेंसिटी होती है उसका काम क्या होता है? डेंसिटी का काम जो होता है वो होता है मास और वॉल्यूम के बीच में कन्वर्जन का। मास को वॉल्यूम में कन्वर्ट करना है, वॉल्यूम को मास में कन्वर्ट करना है, तो ये काम कौन करता है? डेंसिटी। तो जरा बताओ, यदि मैं ऐसा लिख दूं D equal to M upon V, तो M equal to D into V। अब मास किसका है? सॉल्यूशन का, तो डेंसिटी किसकी होगी? सॉल्यूशन की, और वॉल्यूम किसका होगा? सॉल्यूशन का। तो यदि मैं मास ऑफ सॉल्यूशन की जगह ये लिख दूं तो किसी बच्चे को बुरा तो नहीं लगेगा? Density of solution into volume of solution. अब यहां पर एक बात ध्यान रखना पड़ेगा, एक बात ध्यान रखना पड़ेगा, क्या? मास की यूनिट क्या है? ग्राम। तो डेंसिटी की यूनिट क्या होनी चाहिए? ग्राम पर एमएल, और इसकी यूनिट क्या होनी चाहिए? एमएल। तभी एमएल से एमएल कटेगा और ग्राम आएगा। तो मास ऑफ सॉल्यूशन की जगह लिख दिया density of solution into volume of solution minus mass of solute, mass of solute. ये देखो, क्या किसी बच्चे को बुरा लगा? ये बात सब लोग समझ पाए कि नहीं? यस या नो? ये बात सारे बच्चे समझ पाए कि नहीं? यस या नो? पवन, पवन बताओ, ये बात समझ पा रहे हो? यस या नो? यस या नो? क्या ये बात समझ में आई आपको? और यदि आई तो ये वाला फार्मूला कहां पे लगाओगे? ये वाला, ये वाला फार्मूला कहां पे लगाओगे जो ये दिया है? ये तब लगता है जब आपको, गौर सुनो, जब आपको W by we percentage दिया जाए और साथ में डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन दी जाए। जब आपको W by we percentage दिया जाए और डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन दिया जाए। Yes, very good, very good. हाँ सिंह साहब इधर ध्यान दो, सिंह साहब कह रहे हैं मेरा नाम ले लो। अरे भैया नाम से ज्यादा काम ऐसा करो ना, ऐसा काम करो कि सब लोग तुम्हारा नाम लें, है ना सिंह साहब। तो देखो जरा ये फार्मूला कब यूज करोगे?
ये वाला फार्मूला कब यूज करोगे कि देखिए, और ये फार्मूला कब यूज करोगे, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि किस सिचुएशन में हम क्या कर सकते हैं, किस सिचुएशन में हम क्या कर सकते हैं, जैसे आप आसानी से क्वेश्चन को कर सकें।